पारसेक क्या है? पारसेक का पूरा नाम पैरालैक्स अफ वन आर्क-सेकंड है। यह लंबाई मापने का Sabse bada ekai है। अब सवाल यह है कि एक पारसेक क्या है, मतलब एक पारसेक में कितनी लंबाई होती है। एक पारसेक इकाई और इसके गणित को विस्तार से जानने के लिए हमारे सौर मंडल पर नजर दीजिए। सूर्य और पृथ्वी के बीच की औसत दूरी को खगोलीय इकाई यानी एस्ट्रोनॉमिकल यूनिट कहा जाता है। इसका स्वीकृत लंबाई एक सौ उनचास दशमलव छह मिलियन किलोमीटर है। अब मान लीजिए कोई वस्तु उस रेखा के लंबवत चलना शुरू किया है, तो सूर्य और पृथ्वी के साथ लगातार परिवर्तनशील कोण बनाता जाएगा। अब जरा गौर से देखिए, यह वस्तु धरती से जितने दूर जाता है उस कोण का माप उतना ही कम होते जाते हैं। अगर वस्तु धरती के करीब रहते हैं तो कोण बड़ा हो जाता है। उदाहरण के लिए पृथ्वी से लगभग छियासी मिलियन किलोमीटर की दूरी पर वस्तु 60 डिग्री का कोण उत्पन्न करती है। एक एस्ट्रोनॉमिकल इकाई यानी एक सौ उनचास दशमलव छह मिलियन किलोमीटर की दूरी पर यह कोण 45 डिग्री का बन जाता है। लगभग दो सौ उनसठ मिलियन किलोमीटर पर यह कोण 30 डिग्री का होता है। फिर 8.57 अरब किलोमीटर पर यह कोण 1 डिग्री बन जाता है और आगे जाने पर लगभग 514 बिलियन किलोमीटर दूरी पर यह कोण केवल एक आर्क मिनट हो जाता है। तो हमने देखा कि एक छोटा कोण प्राप्त करने के लिए वस्तु को और अधिक दूरी तक जाने की आवश्यकता होती है। यदि हम चाहे वस्तु और छोटा कोण बनाए, यानी एक आर्क सेकंड का कोण बनाए, यानी एक बटा तीन हजार छह सौ डिग्री, तब वस्तु को पृथ्वी से कुछ खरब किलोमीटर दूर जाना होगा। इस दूरी को एक पारसेक कहते हैं। इस प्रकार हमने देखा एक पारसेक धरती से दूर का एक बिंदु होता है जहां धरती की कक्षीय त्रिज्या एक आर्क सेकंड का कोण बनाती है और यह तीस दशमलव आठ छह ट्रिलियन किलोमीटर लंबाई का होता है या तीन दशमलव दो छह Prakash varsh के बराबर होता है। मतलब एसआई प्रक्रिया में three point zero eight six into ten to the power sixteen metre होता है। अब थोड़ा गणितीय रूप से सोचिए, यदि इस समकोण त्रिभुज के इस कोण का मान थीटा है तो टेन थीटा एस ई दूरी विभाजित ओ ई दूरी के बराबर होगा। थीटा का मान एक आर्क सेकेंड या एक विभाजित तीन हजार छह सौ डिग्री है और एस ई दूरी समान एक सौ उनचास दशमलव छह मिलियन किलोमीटर है। यह सब राशियों के मान इस्तेमाल करके हमें मिलता है ओ ई दूरी समान 3.086 into ten to the power sixteen metre. Parsec एक बहुत बड़ा इकाई होता है। आमतौर पर खगोलविद इस इकाई का उपयोग करते हैं। सौरमंडल के करीबी तारे और अन्य वस्तुओं की दूरी मापने के लिए इसका इस्तेमाल किया जाता है। आशा है यह विषय आपको अच्छा लगा होगा। अगर आपको लगता है कि यह ट्यूटोरियल आपके लिए मददगार है तो कमेंट करके जरूर बताएं। मिलते हैं हमारे अगले ट्यूटोरियल में, तब तक के लिए अलविदा।